यह जग जाहिर है कि रूही अरमान से बेइंतहा मोहब्बत करती है। अरमान को पाने की जद्दोजहद में रूही ने न जाने आज तक क्या क्या किया होगा, लेकिन जब अरमान को पा न सकी तो बेशक रूही के दिलो दिमाग पे एक ही बात छाई हुई है कि जो अरमान उसको ना मिला वो अरमान किसी को भी ना मिले। और शायद इसी ने रूही ने एक बहुत बड़ा मास्टरमाइंड प्लान बना लिया था जब अरमान ने रूही से शादी तोड़कर अभीरा के साथ रहने का वादा किया था। जब रूही अपने घर में तड़प रही थी, अरमान की याद में कोस रही थी खुद को, जब उसे लग रहा था कि अभीरा ने उसकी जिंदगी बर्बाद कर दी है, अरमान ने उसको बीच मंडप में छोड़ दिया है, तो तब ये रूही रूही ना रही बल्कि एक नेगेटिव रूही बन गई है। और इस बदली हुई रूही ने जड़ दिया है एक बहुत ही बड़ा मास्टरमाइंड प्लान जिसको वो आज अंजाम दे रही है रोहित के रूप में। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Times Of Media में, जहां पर मैं वेणु कुमार Yeh Rishta Kya Kehlata Hai से जुड़े एक और ताजा तरीन अपडेट को लेकर आप सभी के सामने हाजिर हूं। जहां पर आज के एपिसोड में हाई वोल्टेज ड्रामा तो देखने को मिला ही, लेकिन मैं आपको बता दूं कि एक बहुत बड़े मास्टरमाइंड को धीरे धीरे अंजाम दिया जा रहा है, जो कि किसी को पता ही नहीं है कि किसके द्वारा दिया जा रहा है, या फिर कि किसी को यह भी नहीं पता है कि कोई प्लान को साजिश के तहत इस्तेमाल भी किया जा रहा है। रोहित को आज तक रूही को पता था कि रोहित कहां है, और रोहित को ऐन मौके पर रूही लेकर आती है और कहीं ना कहीं ये रूही ये सोच रही है कि रोहित को लेकर आकर उसने अपने सारे दरवाजे बंद कर लिए अरमान से, लेकिन तभी रूही के दिमाग में एक बत्ती जलती है और रूही को यह समझ में आता है कि हो ना हो इसी रोहित के बदौलत वो अरमान और अभीरा के बीच में एक नफरत की दीवार खड़ी कर सकती है। और कहीं ना कहीं इसी नफरत की दीवार को खड़ी करते करते रूही ने अपने मास्टरमाइंड प्लान को अंजाम देना शुरू कर दिया है। तो वहीं दूसरी तरफ यह कहना भी गलत नहीं होगा कि अब ये जो भाइयों का रिश्ता है ना, वो भाइयों का नहीं बल्कि दुश्मनी का रिश्ता बन जाएगा, और जिसमें अरमान पल पल तड़पता रहेगा। और कहीं ना कहीं ये सारे फैंस को भी पता है और ये रिश्ता के मेकर्स को भी पता है कि अरमान की बहुत बड़ी गलती है। अरमान को यह सब कुछ पहले ही बता देना था। यदि अरमान ये सब कुछ पहले ही सभी को बता देता है कि वो रूही से प्यार करता है, अभीरा से नहीं, वो अभीरा से शादी नहीं कर सकता है, उसी वक्त वो सगाई के पहले बता देता और उसी वक्त ऐसा होता तो शायद अरमान के खिलाफ, अरमान के कारण जो अभीरा की मां की मृत्यु हुई है, हत्या हुई है, वो भी ना होती और कहीं ना कहीं रूही की जिंदगी बर्बाद ना होती। रोहित को भी सारा सच पता होता तो रोहित रूही से शादी भी नहीं करता। यही सारी चीजों को आज मनीषा सभी के सामने डिस्कस करते हैं और सारे घर वाले भी इसी बात को मानते हैं कि वाकई अरमान से बहुत बड़ी गलती हुई है। लेकिन कहीं ना कहीं रोहित की भी तो गलती है। रोहित को जब सब कुछ पता ही चल गया था तो उसे शायद सीधे सीधे रूही से सवाल कर देना था, सभी के सामने यह बता देना था कि ये दोनों प्यार करते हैं और इन्होंने हमें धोखा दिया है, और तभी रोहित को यह सब बता देना था। और लेकिन रोहित को इसने वैसा नहीं किया, बल्कि रोहित अपने भाइयों का फेस नहीं कर पाया और उस टाइम में शायद रोहित के दिलो दिमाग में उतना डेर नहीं था कि वो किसी को जाकर ये सारा चीज बताए और बदले में जो भी चीजें आती है उन्हें फेस करे, क्योंकि कोई भी लड़का अपनी पत्नी के किसी और के साथ अफेयर के बारे में किसी और को बताने में कितना ही हिचकिचाता होगा।
ऐसा ही कुछ रोहित का भी किस्सा है और रोहित को यह बात बखूबी पता है कि वो ये बात जाकर किसको कैसे बताएगा, क्योंकि अपने परिवार की तो तौहीन होगी, अरे अपने परिवार का मुद्दा पोद्दार परिवार का नाम खराब होगा। लेकिन आज तो नाम खराब हो गया ना भाई, आज तो सारी चीजें बाहर आ गई ना भाई, आज तो कोई को भी रोक नहीं पाया। इसीलिए बोलते हैं कि कल करे सो आज कर, आज करे सो अब, पल में परलय होगी, भौरी करेगा कब। इसलिए रोहित ने यदि उस दिन कर लिया होता तो शायद आज जो परलय हो रहा है ना वो होता ही नहीं। यही बातें सारे घर वाले करते हैं। लेकिन फिलहाल रोहित की बात को यहाँ पर ठप कर दे तो रोहित से जुड़ा एक और पॉइंट भी सामने आ रहा है। रोहित अब इस घर को छोड़कर जाने वाला है। जी हाँ दोस्तों, रोहित इस घर को छोड़कर जा रहा है। रोहित इसलिए जा रहा है क्योंकि उसे अरमान को फेस नहीं करना है, अरमान को देखना नहीं है, अरमान को सामने रखना ही नहीं है, इसीलिए रोहित इस घर को छोड़कर जा रहा है। लेकिन रोहित, क्या इस घर में सिर्फ अरमान ही रहता है? क्या रोहित इस घर में अरमान की नफरत ही है जो तुम्हें तंग कर रही है? क्या तुम्हें तुम्हारे घर वालों का प्यार नहीं दिख रहा? फूफा साहब, माँ साहब, तुम्हारे पापा मम्मी, दादी साहब, मैं, बच्चे लोग, सारे लोगों का क्या तुम्हें प्यार नहीं दिख रहा है? अरे सभी लोगों ने तुम्हारे जाने के बाद कितना तड़पा था। अरे दादी साहब ने तो तीन दिन तक खाना छोड़ दिया था, अस्पताल में भर्ती हो चली थी, अरे वो तो बिस्तर ही पकड़ ली थी, लेकिन क्या तुम्हें उन सबका प्यार नहीं दिखा? ऐसी ही बातें अभीरा रोहित को समझाने की कोशिश करती है। अभीरा रोहित को बताती है कि रोहित, ये सब कुछ भी तो तुम्हें अपने दिमाग में डालना होगा ना कि तुम सिर्फ और सिर्फ अरमान के लिए घर छोड़कर जा रहे हो। क्या ये सारे लोग तुम्हारे घर नहीं है? ये सारे लोग तुम्हारे घर के रिश्तेदार नहीं है? तुम्हारा खून नहीं है? तुम्हारी जान नहीं है? क्या इनके बारे में तुम नहीं सोचोगे? और तभी शायद अभीरा ने इसके पहले भी रोहित को जैसे रोका, आज भी अभीरा ने रोहित को ही रोक लिया था। लेकिन ऐन मौके पर जब रोहित को वहां पे फिर से सर घूमता चक्कर आते हैं, ऐन मौके पर उसकी हीरोइन पहुंच जाती है। और रोहित की हीरोइन कौन है आप सभी लोग जानते हैं, रोहित की हीरोइन है रूही। रूही पहुंच जाती है और रोहित से बातें करती है और रोहित को बताती है कि रोहित कहीं मत जाओ, मैं हूं ना। जिसके बाद रोहित सभी के सामने कहता है कि अरे वाह, मेरी वाइफ तुम आ गई, अगर तुम आ गई हो तो मैं रुक ही जाऊंगा। यानी कुल मिलाकर अब रोहित अरमान से पल पल तिल तिल का बदला लेने वाला है। जिस तरीके से रोहित तड़प रहा था अपनी पत्नी के लिए, अपनी पत्नी के प्यार के लिए, अब अरमान तड़पेगा अभीरा के प्यार के लिए। अरमान और अभीरा एक दूसरे मिलने के लिए तड़पेंगे। ऐसा ही कुछ रोहित करने वाला है। और आप सभी को तो पता है ये सब कुछ रूही भी तो चाहती है, रूही भी तो चाहती है ना कि अरमान और अभीरा एक दूसरे ना मिले। अब रोहित भी चाहता है। यानी रोहित और रूही एक ही टीम के दो ऐसे पहलू हो गए जिन लोगों का लक्ष्य एक है लेकिन रास्ता अलग है। दोनों को पहुंचना एक ही जगह पर है लेकिन दोनों ने रास्ता तय कर लिया अलग अलग वाला। लेकिन कोई बात नहीं, इन दोनों का जो लक्ष्य है वो है अरमान और अभीरा को अलग करना, अरमान और अभीरा के बीच में दूरियां लाना, अरमान और अभीरा के बीच में गलतफहमियां पैदा करना, अरमान और अभीरा की शादी को नहीं होने देना, जो कि दादी सा का सारे घर वालों का भी सबसे बड़ा लक्ष्य है। और इसीलिए शायद आज दादी सा ने विद्या को भी भड़काया है। विद्या को यह बोला है कि मुझे जानना है विद्या कि तुम आज कौन सी विद्या हो, क्या वो विद्या हो जो इस घर की बड़ू बहू है? क्या तुम वो विद्या हो जो अरमान की माँ है? क्या तुम वो विद्या हो जो अभीरा को अपनी बहू मानती हो? क्या तुम आज वो विद्या हो जो मेरे लिए अपनी जान तक दे सकती हो, मेरे लिए अपने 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 दादी से अपने सास के लिए सब कुछ कर सकती हो? आज वो विद्या हो जो तुम अपने पति से प्यार करती हो? क्या तुम आज वो विद्या हो जो रोहित के लिए इंतजार में तड़प रही थी और उस रोहित को अपना बनाना चाहती हो। क्या तुम वो विद्या हो? जिसके बाद विद्या पूरी तरीके से कंफ्यूज हो जाती है। दादी सा की इन बातों का जवाब कैसे दे, विद्या को तो कुछ पता ही नहीं चलता है। जिसके बाद दादी सा विद्या को फिर से धीरे धीरे जाकर भड़काती है। विद्या को ये बोलती है कि अरे विद्या, शायद तुम्हें पता नहीं कि तुम कभी रोहित की माँ वाली विद्या नहीं बन पाई थी, क्योंकि याद करो जब रोहित गया था तो उसके बाद तुमने अरमान के बारे में सोचा, यानी तुम अरमान की माँ थी। अरमान और अभीरा की शादी करवानी थी तो तुम तब अरमान की माँ थी। अरमान के लिए तुमने लड़ लिया, सभी को एक कर दिया, तब तुम अरमान की माँ थी। अपने पति के लिए शिवानी से जाकर लड़ गई, तब तुम अपने पत्नी की, अपने पति की पत्नी थी। लेकिन कभी भी तुम आज तक रोहित की माँ नहीं बन पाई हो। शायद अब वो वक्त आ चुका है विद्या कि तुम्हें अब रोहित की माँ बन जाना चाहिए। कुल मिलाकर तालियां बजाना चाहिए दोस्तों दादी सा के लिए। दादी सा किसी को भी मैनिपुलेट कर सकती है, अपने बातों में उलझा सकती है, किसी को भी अपने तरफ मोड़ सकती है, किसी को भी अभीरा के खिलाफ खड़ा कर सकती है। अरमान को किसी के खिलाफ खड़ा करना मतलब अभीरा को किसी के खिलाफ खड़ा करना। और अभी दादी सा के लिए अरमान और अभीरा एक ही जगह पर नजर आते हैं, जहां पर अभीरा खड़ी है वहीं पर अरमान भी दादी सा के लिए खड़ा हुआ नजर आता है। हालांकि ऐसा कुछ है नहीं, लेकिन फिर भी अरमान का तो इस घर से पोते का रिश्ता है, खून का रिश्ता है, लेकिन उस रिश्ते का भी लिहाज रखते हुए दादी सा ने आज उन्हीं की मां को, अरमान की मां को, विद्या को ही अरमान के खिलाफ कर दिया। यानी कुल मिलाकर अब रोहित अरमान को कोई भी बातें बोलेगा, रोहित अरमान के ऊपर कोई भी आरोप लगाएगा, रोहित अरमान को इस घर से धक्के बाहर बाहर निकालेगा, अरमान जाकर गेस्ट हाउस में अभीरा के साथ ही क्यों न रहेगा, विद्या कुछ नहीं बोलेगी, क्योंकि आज विद्या को तो दादी सा ने मैनिपुलेट कर दिया। आज विद्या को तो बांट दिया है यहां पे दादी सा ने अरमान और रोहित के बीच में। आज विद्या एक बच्चे की मां नहीं बल्कि दो बच्चों की अलग अलग मां बन गई है, जिसके दोनों बच्चों के खिलाफ उसकी नजरों को ही तेवर बदल दिया, ये कर दिया दादी सा ने। तो क्या इन सबका असर विद्या के साथ साथ अरमान और अभीरा के रिश्ते पर ही पड़ेगा? और क्या रूही और रोहित दोनों मिलाकर अरमान अभीरा को ऐसा ही अलग करते रहेंगे? क्या लगता है आपको? आपका कीमती सुझाव कमेंट बॉक्स के जरिए जरूर बताइएगा। और यदि आपको वीडियो अच्छी लगे, यदि आप है Yeh Rishta Kya Kehlata Hai के फैन, यदि आप चाहते हैं कि अरमान और अभीरा जल्द से जल्द एक हो जाए तो वीडियो को लाइक कर, शेयर करें, सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों आपके अपने YouTube channel Times Of Media को, ताकि आपके फेवरेट शो Yeh Rishta Kya Kehlata Hai से जुड़े सारे अपडेट को आप सबसे पहले पा सके। Never miss any update, so click the subscribe button and press the bell icon. मिलता हूं दोस्तों मैं आपके साथ अगली रिपोर्ट में, तब तक अपना ख्याल रखिए। Bye bye, take care.